देखें ये प्रेस कांफरेंस जो है विकास प्राधिकर्ण में व्याप्त भष्टाचार और अधिकारियों की द्वारा जो एध्या की जनता का सोशन किया जा रहा है उसको ले करकिया है कास करके माजा जम्तरा जैसे छेत्र में एरो सिटी के नाम पर दसर नगर जैसे छेत्र को ले करके और मस्वधा जैसे छेत्र को जिसको हरित पट्टी कह करके लोग वहां के लोगों को परिसान कर रहे हैं उनका जो है सोशन कर रहे हैं माजा जैसे छेत्र में जबकि महायोजना में पार कियों खुला स्थान है माजा का छेत्र महायोजना में पार कियों खुले स्थान में दर्ज है जिसमें पिकनी के स्पार्ट से लेकर के कई चीजों का निर्मार किया जा रहा है इनकी महायोजना के अंसार लेकिन यहां के उच् चलाने की धमकी देते हैं और वहीं आप देखिए कि एसटीपी के अंदर तिन-तिन भौनों का निर्माल किया जा चुका है महायोजना के भी प्रित अभी तीस तीन को इनके द्वारा महायोजना को तीस एकड़ भूमी को बदलने का उसका भूम्योक बदलने का प्रयास किया गया और वहीं अनिकिसानों को उसी अस्तर पर रखा जा रहा है अगर वहाँ आदमी दो फिट तीन फिट अपनी बाउंडरी भी उठा लेता तो उसको कहते हैं बुल्डूज लगा के तोड़ देंगे और आपने इतना बड़ा स्टीपी बनवा डाला बिना मांचित स्वकित कराए जिससे प्राजकरण को लाखों रुपे की राजयो सचती है उसको कौन देगा प्राजकरण उससे लाखों रुपे राजयो सप्राप्त करता भगवार राम जनभूम का नक्सा पास हो सकता है तो क्या वहाँ पे जो आपने बनवाया है सीवेट ट्रीट्मेंट प्लांट उसके अंदर जो बिल्डिंग बनी है उसका नक्सा नहीं पास करना जोरी समझा आपने किसानों को छपर रखने की अनमत नहीं है आस्ताई कर्श्रक्शन करने की अनमत नहीं है और बड़ी बड़ी पार्टियों के एक रुपे पे आट सो बिस्ता जमीन आप दे रहे हो तो ये पोर्टया गलत है और दर्सन नगर जैसे छेत्र में कई गाओं आते आपने एरो सिटी घोसित कर दी आप जगा जगा बैक पूट पे भी आ जाते हो मसोधा जैसे छेत्र में पचीसों गाओं को आपने कह दिया कि ये हरित पट्टी है वहाँ के लोग जो जमीन खरी चुके हैं जो मकान बनवागा चुके हूँ क्या करेंगी आपके तो चलो जो बनवागा चुके हुआ उनको रहने दिज़िए उनको नहीं तोड़ेंगे जैसे आपने देखा होगा कि गुप्तारगार जैसे अस्थान पर बरसों से लोगों ने अपनी दुकाने खोली थी वहां के लोगों को इन्हों ने अस्वासन दिया कि दुकाने बन नहीं मैं आपको दुकाने दूगा बड़ी-बड़ी पार्टियों को मुझे दामों पर आपने बेद दिया उनको हटाने के लिए बाद कर रहे हैं आप लगात करेंगे हमने अभी कहा कि ऐसे अधिकारियों की कार सहली के कारण भाजपा यहां से चुनाव हारी है और हमें विश्वास है कि मान्यम मुखमंत्री जी इस पर तुरित कारवाई करेंगे ऐसे अधिकारियों को डंडित करेंगे ऐसा संभो ही नहीं है हम आंदोलन करेंगे इसके लिए हमार पार की लड़ाई लड़ने को बार्द होंगे